Amazing Grace.
Hello guys, एक बार फिर आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। आज मैं आप सभी को हमारे New Family Member से इंट्रोड्यूस कराना चाहती हूँ। उससे पहले कुछ चीज़ें मैं उसके बारे में बताना चाहती हूँ कि मैंने वो कहाँ से ख़रीदा है, कितने में ख़रीदा है। इसलिए मैं पहले आपको स्काई को दिखा रही हूँ। ये स्काई है। स्काई ऐसा दिख रहा है क्योंकि उसका मोल्टिंग चल रहा है। अभी तक उसका मोल्टिंग ख़त्म नहीं हुआ है। एक बार मोल्टिंग ख़त्म होगा तो उसके फेदर्स काफ़ी सुंदर दिखाई देंगे। ये जो हमारा New Family Member है ये काफ़ी दूर से आया है, बहुत दूर से ट्रैवल करके आया है। बैंगलोर गया था, फिर तिरुपति गया है, फिर विजयवाड़ा गया, उसके बाद मेरे यहाँ पर आया है। ये बर्ड मैंने 19,000 में ख़रीदा है। 2000 शिपिंग चार्जेस है, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस उन्होंने 2000 लिए हैं और 17,000 का ये बर्ड है। 17,000 मैंने पे किए हैं बर्ड के लिए और 2000 रुपीज़ ट्रांसपोर्टेशन के लिए। ये जो बर्ड है ये स्काई से बड़ा है। स्काई अभी 3.5 महीने का है और ये जो बर्ड है ये 4 महीने से ऊपर का है। इसका मोल्टिंग भी हो चुका है पर स्काई का अभी भी मोल्टिंग चल रहा है। कुछ दिन में इसका मोल्टिंग भी ख़त्म हो जाएगा। मेरा आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, ये वीडियो देखने के बाद प्लीज़ आप में से कोई भी मुझे इस ब्रीडर का या इस सेलर का नंबर ना मांगिए, क्योंकि मैं किसी को देना नहीं चाहती हूँ। ये बहुत बड़ा रिस्क की बात है। मैं कभी भी सेलिंग का वीडियो नहीं डालती हूँ, सेलिंग नहीं करती हूँ। ना मैं कोई सेलर हूँ, ना मैं कोई ब्रीडर हूँ और ना ही मैं इन लोगों में से किसी को पहचानती हूँ या जानती हूँ। तो मैं आप लोगों को इनका नंबर नहीं दे सकती हूँ क्योंकि मैं नहीं जानती हूँ। अगर इन्होंने आपको ऑनलाइन पेमेंट मांगा और आपको बर्ड नहीं दिया तो कल जाके आप मुझे ब्लेम करोगे कि मेरी वजह से आपके पैसे अटक गए हैं। ये रिस्क मैं नहीं ले सकती हूँ। मेरे खुद के साथ भी ये एक बार हो चुका है कि मेरे पैसे अटक गए थे और मुझे बर्ड नहीं मिला है, इसलिए ये रिस्क मैं नहीं लेना चाहती हूँ। Let's meet our bird. ये है lutino Indian ringneck parrot. ये 4 महीने से ऊपर का पैरेट है। इसका मोल्टिंग भी हो चुका है, इस वजह से इसके फेदर्स काफ़ी सुंदर हैं। इसका जो बीक है, चोच, वो पिंकिश कलर का है और इसकी आंखें जो है वो रेड कलर की है। यूजुअली लुटिनो और एल्बाइनो पैरेट्स की आंखें रेड में होती है। बाकी पैरेट्स जो बेबी पैरेट्स हैं उनके ग्रे आंख होते हैं, जैसे वो बड़े होते हैं ब्लैक हो जाता है। मेरे हिसाब से 99% मुझे ऐसा लगता है कि ये एक मेल पैरेट है। मेरी डॉटर ने इसका नाम समर रखा है क्योंकि ये येलो कलर में है। स्काई का नाम मेरे सन ने रखा था, बेटे ने रखा था। अगर आप में से कोई भी इन फ्यूचर आगे जाके कोई बर्ड्स खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहती हूँ। स्पेशली अगर आप कोई बर्ड ऑनलाइन ऑर्डर कर रहे हैं तो बी केयरफुल कि सेलर कैसा है, क्या है। पहले ही आप उसका फुल पेमेंट मत कीजिए।
सेकेंड, आप बर्ड का वीडियो मांगिए और हो सके तो वीडियो कॉल कीजिए और ख़ुद वो बर्ड को वीडियो में देखिए कि उसकी तबीयत कैसी है, उसका कंडीशन कैसा है। मैक्सिमम कोशिश कीजिए कि आप फुल पेमेंट ना करें और हो सके तो सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस आप दीजिए, ताकि अगर वो ब्रीडर या सेलर फ्रॉड है तो आपके सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस अटक जाएंगे, पर फुल पेमेंट करने से आपका पूरा पैसे का नुकसान हो सकता है। तो ये बहुत बड़ी रिस्क की बात है, ये रिस्क आप ना लीजिए। स्पेशली ऐसे लोगों को पैसे मत भेजिए जिनको आप जानते नहीं हो, पहचानते नहीं हो, जिनसे आप कभी मिले नहीं हो। ऐसे ब्रीडर जिनके नंबर्स गूगल में मौजूद हैं, ऐसे लोगों को आप जानते नहीं होंगे पर्सनली। इस वजह से मैक्सिमम कोशिश कीजिए कि आप आपका पूरा पैसे उनको ट्रांसफ़र ना करें और बर्ड आप देख कर लीजिए, वीडियो कॉल कीजिए, वीडियो कॉल में बर्ड को ठीक से देखिए, फिर ही आप डिसीजन लीजिए कि आपको वो बर्ड चाहिए या नहीं। फिर दूसरी चीज़ ये है, जब आपको आपका पैरेट मिल जाए, आपका बर्ड जो आपने ऑर्डर किया था वो शिपिंग के द्वारा, ट्रांसपोर्टेशन के द्वारा आपको मिल गया होगा, तो सबसे पहली चीज़ आपको ये करना है कि आप जैसे ही आपके घर पहुँचे, ORS या इलेक्ट्रोलाइट का पानी उनको पिलाइए, ताकि उनको जो जर्नी के वजह से थकावट हो गई है या स्ट्रेस हुआ है वो कम होगा और उनको थोड़ा स्ट्रेंथ मिलेगा। उसके 10 मिनट के बाद आप उनको फीडिंग कीजिए। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि समर कितना थका हुआ है कि वो अभी भी सो रहा है, सोना चाहता है, पर ये सिर्फ जर्नी के वजह से वो थक गया है, बाकी और कुछ नहीं है। ये एक हेल्दी पैरेट है। ओके गाइस, मेरा वीडियो यहीं तक रहेगा। मैं समर को सुलाना चाहती हूँ तो मेरा वीडियो यहीं तक रहेगा। अगर आपको कुछ जानना है, पूछना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, पर प्लीज़ मुझे ब्रीडर और सेलर के बारे में मत पूछिए। पर अगर आपका बर्ड बीमार है, उसे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो प्लीज़ मुझे कांटेक्ट कीजिए। Okay guys, bye bye, thank you.